ये बहते हुए पानी की तस्वीरें किसी अंडरग्राउंड नाले या किसी घर में घुसे पानी की नहीं है बलकि ये मन्जर अजमेर के जवाहलाल नहरू अस्पताल का है वीपर जुआ चक्रवाद के कारण राजस्थान के कई इलाकों में भारी बारिश हो रही है जिसमें से एक है अजमेर जहां पिछले कई घंटों से लगतार मुसलाधार बारिश हो रही है जिसके कारण जवाहलाल नहरू अस्पताल में पानी घुसाया है अस्पताल के कई वाड पानी में डूब गए हैं जिसके कारण मरीजों को वहां से शिफ्ट किया गया है वहीं मरीजों के तिमारदार अस्पताल में पानी के बीच चल कर अपनों की देख भाल करने को मजबूर है बीडिया-सरजर्जरी में से जिले न श्कटाल में आबी क्या हिलात है जी आ साझ तो लो प्रोप्लाम यां जादा जाए है दो इन रचानHaन अस्पताल के डॉक्टर भी वार्ट्स में भरे पानी के कारण मरीजों की हालत को लेकर चिंता में है अस्पताल के और्थोपेटिक वर्ड से लेकर पूरे होस्पिटल में क्या हालात है उस पर प्रशार्शन ने पूरी जानकारी दी हालांकि अस्पताल प्रशार्शन लगातार हो रही बारिश के कारण चिंता में है जाहिर है जालोर में हो रही लगातार बारिश सभी के लिए मुसीवत लेकर आया है लेकिन यह अगर कम नहीं हुई तो अस्पताल और मरीजों की मुश्किलें और बढ़ सकती है NBT Online की रिपोर्ट लेकिन इसक्षार्श मैं आपर बारिश मैं ओर्ट लेकिन लेकिन मैं वी इसक्षार्श लेकिन से StatE मैं आपर लेकिन सांव किर मिश्कराश लेकिन प्रूब कर लेकिन कि हुआ आप दरी ड़् नहाराख झाल